पंचायत एवं ग्रामिंट विकास मंत्री कमलेशवर पटेल ने कहा कि त्रीस्तरी पंचायती राज विवस्ता को पुनरजिवित कर उसे मजबूत बनाने के दिशा में एक सार्थक पहल मद्यप्रदेश शासन के द्वारा की जा रही है। पूर्मों भोपाल जिला कांगरेश गरामिं अध्यक्ष अवनीश भारगों, बेड़सिया जनपत उपाद्यक्ष ओम्प्रकाश शर्मा एवं मध्यप्रदेश की कई जिला पंचायत जनपत पंचायत के अपध्यक्ष गण पदाधी कारियों एवं सदस्यों ने स्वागत एवं आभार व्यक्त किया रोपाल चेक अजेंद्र सीन सोलंकी की रिपोर्ट पूरू मुख्य मंतरी दिगविजासी और वन मंतरी के बीच शुरू है विवाद के बाद उमंग सिंगार ने मुख्य मंतरी कबलनास से मलाकात की जिसके बाद ये विवाद समाप्त हो गया है ये कहना है प्रदेश के जनसं कि इसी चीज से कोई नुकसान नी होगा कालू कि मुख्य मंतरी कमलना जी से मुलाकात हो गई मैं कही जादा कि ओं मिलेंगे तो नियाकन हो जाएगा तो मैं समझता हूं तो नियाकन हो गया हूंगे मुख्यमंति हुआ जो प्रदीस कॉंग्रेस के अद्देक्स हैं उनसे मिलने के बादू है कि यहाबुआ का चुनाओं कॉंग्रेस जीतेगी और नगरी कल्यान नगर ज्वा में भी सावाल आये था जवाब मैंने दिया था उसकी जाच होगी उसका अधिज दे दिये गए निसरे गायब हो जाए लेकिन गोटाला फो निगाए गहाई गायगा उसकी जाच होगी पूरे मद्वदेश के संभागी स्कूल के बच्चे हाये थे उनका हाकी और दूसे अन्य खेलों के टूर्णामेंट हो रहा है उनकी ठहरने की व्यवस्ता ठीक से हो और वो रुख सके हैं क्योंकि इस तरह के आयोजन खेल के हमेशा मुपाल में होते रहते हैं राजधानी मद्वश्की तो मैं खेल मंत्री जी से पटवाजी से और मुख्यमंत्री कमलना जी से निवेदन किया है कि एक कॉंप्लेक्ट बनन और अबने गारी कम करा था स्वाजी जाता है उसमें आयोगा आपने गोला था कि निश्ची तोप एक सांसकती जो कारकम होते हैं तो नहीं पतिवाहें जो होती हैं वो बहर के आती है और उनको एक नया प्रेटफार मिलता है कल जो कारकम था रवीन बहर में जो युःवर न संसा ने किया था उस नहें चाहरों को फैरी बार बहुत से थे जोन्हों ने अपना वहां पर प्रदशन किया बहुत अच्छा किया तो उनको मौका मिलता है आगे बढ़ने का है ऐसे कारकम होते रहने जाए यह घंती वया है कुछ मीं करें यह दी से बाहर है और पांच साल पार रहेंगे, कमलना जी मुक्ति मतित रहेंगे और सभी नगरी निगाय चुनाओं में और सभी काउं की जीते है अनु यह सिंगस्त वाला वो सिंगस्त गोटाले वाली फाइल आया वो भी बता नहीं मंपराले से लेखिए फाइल कोई सी गाय हो जाए लेकिन गोटाला गा जिनों ने ब्रस्का चाहर किया है उससाद को सजा मिले। तरिकाई पे सिसके मंतिर की शिकायत आपने वनमंत्री से कि थी इसको अपने कोई कारवाई इनी कि देए? मुझे उमीद है वनमंत्री सिंगाल जी उसके कारवाई करेंगे क्यार पुरा मामला मुझे मंत्री से भी आपने इसको शिकायत गी ओले ते लिए लिए लोटे पेस बोलेकर आपने इसको इसको प्रवाई अगर कोई अधिकारी ये कंचारी किसी भी मंत्री का ठीक से जवाब नहीं देगा तो अनुशाचान की जिंदा मानी जाईगी उसी कंदर में मैंने मंत्री उसको शुला है कब तक हो जाएगा पीसी सी चीद के नाम ज़िए प्रवां पूर मोर लग लग लाएगी ये बात आप अब मद्वडेच के मुकमन्दी और देश कंदरी तो इसको शुलिया रहे हैं देश का गौरव चंद्रयान दो साथ सितंबर को चंद्रमा पर उतरेगा वहीं पीम नरेंद्र मोदी बैंगलोर में इसरो स्पेस सेंटर में बैट कर उन गौरव शाली पलो को देखेंगे उनके साथ कुछ खास नन्ने महमान भी होंगे जिन में जबलपूर का एक शातर भी श स्थित इजरो स्पेस स्टेशन में मौझूद रहेंगे इजरो ने इसके लिए विशेश व्यवस्ता की है इस मौके के लिए उसने देश भर के कुछ मेधावी चात्रों को चुना है सिदक भी उनमें से एक है मोदी के साथ स्पेस क्विस जीतने वाले देश भर के 50 बच्च को अस्थर करने का प्रयास कर रहे हैं इसी के साथ बीजेपी के राज शेमास अचीव कैलाश विजवर्गिया कॉंग्रिस पर जम कर हमला बोला केलाश विजवर्गिया ने कहा कि कैविनिट मंत्री ने दिगविजेश सिंग पर अवैद शराब के 5 आरोप लगाए हैं इसलिए उन पर कारिवाही की जाए इस मामले को लेकर सीम कमलनाथ को ततकाल कारिवाही करना चाहिए अगर सिंगार सही बोल रही है तो दिगविजेश सिंग को गिरफतार करे अगर जूट बोल रहे हैं तो सिंगार पर कारिवाही करे दिगविजेश सिंग जी पर आरोप लगाने वाले उमंद सिंगार कमलनाथ मंत्री मंदल के केमिनिट मंत्री है कमलनाथ जी मुक्ष मंत्री भी है और कॉंग्रेस के अत्यक्ष भी है हम उनको टैं करना है कि यदी उमंद सिंगार ने सही बोलाए तो उनने ततकाल दिगविजे शिंग के खिलाफ कारवाही करना चाहिए यदि वह अवेध श़राप का फ्योचाय करना है तो ततकाल उनने गिरफतार भी करना चाहिए क्योंकि केबिनेट मंत्री ने ये कहा है और यदि उन्होंने जूटा कहा है तो कमलाज जी को उमंग शिंगार जी के खिलाब कारवाई करना चाहिए कमलाज जी के पाले में गेंध है क्योंकि दोनों ही यदि तीक वजय जिंग जी अवेश शराप का विवसाय कर रहा है तो यह बहुत चिन्ता की बात है कि पूर मुख्य मंत्री इस प्रदेश के अंदर अवेश शराप का विवसाय करें और वो आरोब विपक्षे वैक्ति ने लगाया सरकार के गेमिनिट मंत्री में लगाया मुरीसलिय कमला जी को चाहिए कि इसको पड़ तत्काल इस्पष्ट करण दे और कारवाई करता लगाया सब्सक्राइब करता हुए कि पंगर्स है यहां संगर्श के अरुण यादवने किरफ्तार में अरुण यादव और मलाई खा रहा है कमल नाची जो हमेशा एसी में बेटके राजनीती की जिंद्गी में होना खरगोन में शास्की कॉलेज में प्रवेश नहीं मिलने से नाराज शात्र शात्राओं ने सड़क पर चक्का जाम करते हुए विरोत प्रदर्शन किया शात्र संगठनों का कहना है कि कॉलेज प्रवेश प्रवेश दिया है लेकिन जिन शात्रों को प्रवेश देना चाहिए उन्हें बाहर किया जा रहा है खरवोन के शास्की महाविध्याले में प्रवेश को लेकर लंबे समय से मरा मारी चल रही है पहले शात्रों ने सीटों को लेकर चरनबद अंदुलन किया बाद में जनसुनवाई में कलेक्टर कारेले पहुचे एनस्यू आई ने कॉलेज में एड्मिशन को लेकर प्रवंदन पर आरोप लगाते हुए जम कर नारे बाजी की ग्यापन देने के बाद शात्र शात्राओं ने कॉलेज के में गेट पर तला लगा कर सड़क पर बैट गए जहां कॉलेज प्रवंदन के खिलाब जम कर नारे बाजी करते हुए हंगामा किया अब यह सब्सक्राइबर कर नारे जैबर बाजी कर लेकिन यह हैं आपने रिच्टेदारों को इडमिसन रात को आण बज़े दे रहा है लेकिन यह हाम बच्चे सब परिशान हो रहे है सुब़ चे बजे से आए अभी इतना प्रदरोसन होने के बाद इनने नोटिस लगाया है कि छे तारिक से एडमिसन हो गए जबके समुझे प्रदेश में तीन तारिक से एडमिसन हो रहे यह प्रदेश के इस कालेज के प्रोफेसरों की क्या मंसा है चात्रों का भविस से देख आप 5 बच गई कोई यह जवाब भी नहीं दिया जा रहा है कि क्या हो रहा है। हमक्रान दोलन होगा सक्टरिक अमको वसम करूंगर रहा है. गटना की जानकारी लगते ही मौके पर पहुची पोलिस ने नाराज शात्रों को समझाईश दे कर कॉलेश प्रबंदन से बात कर विध्यारतियों के समस्या को दूर करने की बात कही प्रबंदने की जो सीट रिखते हैं को हमको अभी लगा है कि कम परसेंटेज वाले चात्रों को चात्रों को पेले अडमिशन दिया जा रहा है रविश नहीं मिलने से नाराज शात्रों ने सड़क पर चक्का जाम किया जिससे सड़क के दोनों और वहनों की लंबी गतार लग गई पुलिस ने विध्यारतियों को हटा कर यातायात फिर से सुगम कराया सोने के भाव में मंगalवार को रिकॉड तीजी देखी गई इंद और के सराफा बाजार में सोने का भाव करीब 20,000 रुपे के तीजी के साथ 40,000 रुपे के रिकॉड इस्तर पर पहुंच गया है वेश्पिक इस्तर पर तेजी के कारण सोने के भाव में बड़ोत्री हुई है इन दौर में सोने के भाव में एक बड़ा उच्छाल नजर आया है पहली बार सोने के भाव 38,000 से बढ़कर 40,254 तक पहुँच गया पंजाब जुलर के मेनेजर नितेश पोरवाल ने बताया कि कुछ दिनों में सोने और चांदी के भाव में काफी उच्छाल और गिरावट देखने को मिल रही है यह बास साफ है कि इससे सोने की खरीदी पर काफी बड़ा असर देखने को मिला है गौर तलब है कि तेवहारो का सीजन शुरू हो चुका है ऐसे में अधिकान शुरूप से धातों की खरीदी में इजाफा दिखता है लेकिन इस बार सोने के भाव बढ़ने से शेतर में उससाह कम है कई लोगों का यह मानना भी है कि दिवाली तक सोने के भाव और बढ़ने की आशंका है इन दौर से रक्षायादों की रिबूट मादिप्रदीश सरकार में वनमंत्री उमंगस सिंगहार ने विवरिष्ट कॉंग्रेस नेता और पूर्ब मुख्य मंत्री दिग्विज़ सिंग पर गंपीर आरोप लगा है मंगलवार को मीडिया से बाचीत के दौरान उन्हों ने कहा कि दिग्विज़ सिंग देश में ध्रूवी करन कर रहे है वो कमलनाथ सरकार को ब्लैक मेल करते हैं दिग्विज़ आखिर कॉंग्रेस को कब तक जराएंगे दस साल तक मुख्य मंतरी रहे हैं कॉंग्रेस फिर्ख से सत्ता में आई तो मलाई कार्ट ने क्यों आ गए दिग्विज़ सिंग पर आरोप लगाते हुए सिंगा ने कहा कि वो चुनिन दाविधायक और मंतरी के नाम पर ब्लैक मेल कर रही है मैं चाहता हूँ कि जन्ता को रेट सस्ती मिले फिर क्यों वहाँ अपने थेकिदारों को गुसेरते हैं सरकार पर दमाव बनाते हैं बच्चों की तरह जिद करते हैं सिंगार ने यह भी कहा कि दिग्विज़ संभाग या सर पर मीटिंग करते हैं ट्रांसवर पोस्टिंग कराते हैं और मंत्रियों को चिठी लिख कर उसे वाइरल करते हैं उन्होंने यह भी कहा कि दिग्विज़ संभ ने उनसे मिलने का समय मागा है इसलिए विस सारी काम छोड़कर उनके इंतजार में बैठे हैं वह इस मामले में कवनाथ से भी मुलाकात करेंगे बोपाल से गजएंदर सिंग सोलंगी की रिपोर्ट हम गुजराज सप्लाय कर रहा है इनकी फुगी उसके अंदर अग वसी तरुक से पाट्रफ्त है प्रशाब कर दंदा कर रहे हैं तो सर्कार को लुट रहे हैं सरकार हाम जंता की सरकार आम कंग्रस कटार करता हो कि इसे दिग्वे सिंग की सरकार